जानन्नपि आत्मनस्तत्त्वं विविक्तं भावयन्नपि पूर्वविभ्रम संस्कारात् भ्रांति भूयोपि गच्छति। एकदम बहुत थोड़े शब्द हैं। जानन्नपि आत्मनस्तत्त्वं, जानन्नपि जानता हुआ भी, आत्मनस्तत्त्वं जानन्नपि आत्मनस्तत्त्वं विभक्तम भावयन्नपि, ये जान भी लिया आत्म तत्व को और विविक्त रूप से उसकी भावना भी कर ली, जान लिया। यह मैं ज्ञान घन ज्ञाता दृष्टा चेतन आत्मा हूँ। राग द्वेष मोह आदि के विभाव रूप भाव ये मेरे सगे नहीं हैं, ये जान लिया। विविक्तम भावयन्नपि, विविक्त तत्व की भावना कर ली, देह भी अपना नहीं है और अन्य पदार्थ मेरे नहीं है, ये भी हो गया। विविक्तम भावयन्नपि और पूर्वम विभ्रम संस्कारात, लेकिन पहले के विभ्रम रूप संस्कारों से भ्रांति भूयोपि गच्छति, फिर उसी तरह की भ्रांति हो जाती है। महाराज जी कह तो रहे हैं बार बार, लेकिन ऐसा है कि नहीं? अनुभव तो यही होता है कि मैं जो है शरीर ही आत्मा हूँ, देह और आत्मा एक ही तो मालूम पड़ता है, सब जीव से ही स्वाद आता है, बढ़िया पिक्चर देखने में मजा आता है। अभी कहाँ से अलग से आत्मा नाम की चीज आ गई? बार बार भ्रांति भी, यानी तत्व का सुनना कठिन है। बिरला निष्णु नहीं तच्चम, बिरला जानेदि तच्च दो तच्चम, बिरला भावई तच्चम, बिरलाड़म धारणा होती। सबको नहीं होता है तत्व का ज्ञान। बोले बिरला निष्णु ही तच्चम, कोई विरला व्यक्ति होता है जो तत्व को सुनता है। बिरला जानेदी तच्च दो तच्चम, और विरला तत्व को तत्व जानता है। बिरला भावई तच्चम, और कोई विरला व्यक्ति तत्व की भावना करता है। बिरलाड़म धारणा होती, और कोई विरला होता है जिसे धारणा हो जाए कि ये मार्ग है। समझ में आया ना? ये वाली बात तो ओम बिरला को भी समझ में नहीं आई।
जिसका नाम ही विरला है उसको भी ये वाली बात समझ में। दिल्ली में चतुर्मास स्थापना कार्यक्रम में आए थे। चलो शाकाहार समझ में आ गया, यही बहुत बड़ी बात है। बाकी तो तत्व को बहुत कम लोग सुनते हैं, बहुत कम लोग समझते हैं, बहुत कम लोग भावना करते हैं और बहुत कम लोग धारण करते हैं। जो तत्व रूप को धारण करते हैं वो स्वस्वरूप को उपलब्ध हो जाते हैं। आत्मार्थी हो, संस्कार बहुत खतरनाक होते हैं। आप कई बार कर लेते होंगे निश्चय कि बिल्कुल आज तो एकदम शांत और मौन बैठना है, कम से कम एक घंटा तो कुछ बोलना ही नहीं है। इतने में फेरी वाला आया, सब्जी बेचने वाला। अब क्या करें, चलो अपन नहीं उठते हैं, आवाज़ लगाते हैं, फिर हूँ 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 कुछ भी करते हैं। अब बुलाना चाहते बहू को कि बहू आ जाए और जल्दी से सब्जी वाले से बाजार कौन जाएगा, ये रास्ते चलते सस्ते भी मिल जाते कई बार, अच्छे भी मिल जाते, ताजे भी मिल जाते, किंकोड़े, कंटोड़ा, हम्म, केले, तोरई, एकदम देसी मिल जाती शुद्ध। अब आप क्या करें, घंटे भर चुप बैठना है, बहू से बात ही नहीं करना। अब क्या करेंगे, क्या करें, संस्कार है। और फिर काम सामने आ जाए तो फिर तो विनोद जी निश्चित कर लें कि अब कुछ नहीं करना है, लोगों को बिल्कुल नहीं बोलना है कि आप इंद्र बनो। अब जो है आगे विधान भी है तो मैं तो नहीं बोलूँगा कि तुम इंद्र बनो, तुम सौधर्म इंद्र बनो। अब खूब संकल्प कर लो, लेकिन जब वो वक्त पड़ेगा तो कभी विपरीत परिस्थिति से गुजरते हैं तो ये निश्चय कर लेते कि अब मुझे ऐसा करना ही नहीं, इसके घर तो अब जाना ही नहीं। लेकिन मालूम पड़ा कार्यकर्ताओं के साथ भी होता है, घर में भी होता है, दुकान पर भी होता है, रिश्तों में भी होता है कि सोच तो लेते हैं कि ऐसा नहीं करना, लेकिन वो करना पड़ता है। बोली महाराज जी संयम की बहुत भावना है, बच्चों को घर को छोड़ करके संयम ले सकते हैं? भाई कोई और हो तो सलाह दे देगी कि ले सकते हैं, लेकिन हम तो ये सलाह नहीं देंगे। हमारी सलाह तो ये होगी कि पहले उनको उनके पाँव पर खड़ा करके आओ, और जब वो परिपक्व हों और स्वीकृति मिले तब तुम घर छोड़ो।
बीच में धोखा जैसा काम नहीं हो सकता है। महावीर स्वामी ने शादी की और बुद्ध की तरह सोती हुई नारी को छोड़ के चले गए, ऐसा धोखेबाजी का काम उनने नहीं किया, उनने शादी ही नहीं की। अधर में बच्चों को, परिवार को छोड़ के भागने का कोई काम नहीं। गृहस्थी या तो बसाना नहीं थी, बसाई है तो फिर उसको ठिकाने लेके जाओ। अब गुरु जी की कन्या कोई है थी तो नहीं, लेकिन अब अच्छे मन से सोचा कि चलो तो अब इसका क्या करें, अब इसकी भी तो शादी होना चाहिए। तो उनने खबर करवाई कि भाई इस कन्या की शादी। सेठ पुत्र आया, लड़की कहती नहीं इससे नहीं करनी। पुरोहित का पुत्र आया, नहीं इससे भी नहीं करनी। गुरु ने कहा कि भाई ये तो अच्छे हैं, ब्राह्मण हैं, इनसे कर लो, नहीं इनसे भी नहीं करनी शादी। राजकुमार आया, बोले राजकुमार से भी नहीं करनी शादी। तभी एक चूहा आया, चूहा आया। गुरुजी ने कहा कि तुझे कोई पसंद भी आता है, किसी से शादी करेगी? तो उसने कहा इससे कर दो। किससे कर दो? मतलब है चूहा से उसे कन्या भी बना दिया, लेकिन वो संस्कार उसका चूहे वाला गया नहीं। कहीं हम भी तो ऐसे नहीं हैं कि हमारे पिछले भावों के संस्कार, जन्म जन्म के संस्कार, अलग अलग योनियों के संस्कार वो आज भी हमको प्रभावित करते हैं। कभी हम कुत्ते की तरह भौंकते हैं, कभी हम बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करते हैं। हम्म, पत्नी नाराज हो जाए म्याऊं म्याऊं करते कि नहीं करते? कभी कभी तो क्या कर रहे ये संस्कार जन्म जन्म के योनि योनि के हैं। आचार्य श्री कहते हैं कि सम्यक दृष्टि जीव भी तत्व ज्ञान होने के बाद भी घर को अपना कहेगा, संपत्ति को अपना कहेगा, धन को अपना कहेगा, वस्तु को अपना कहेगा। कभी कभी तो ऐसे लगेगा कि इनमें अंतर क्या है सम्यक दृष्टि और मिथ्या दृष्टि में, ऐसा लगेगा। लेकिन बोले ये सब कारण है पूर्व संस्कारों का। ये सचेत हो जाएगा, लेकिन फिर भी संस्कार बस ऐसा करता है। प्रत्येक जीव, मुनिराज भी कभी थोड़ा बड़ा गुस्सा करते हुए दिख जाएंगे, वो संजुलन कसाय का संस्कार है। अब थोड़ी देर बाद आप बात करोगे कि महाराज जी गुस्सा किया, वो कहेंगे महाराज मेरा कोई इंटेंशन नहीं था, ये निमित्त बन गए, स्वभाव थोड़ी ही गुस्सा करना, मुझे गुस्सा आ गया, मैं क्षमा चाहता हूँ। थोड़ी देर में पानी पानी हो जाएंगे। संस्कार धीरे धीरे संस्कार मिटते हैं। ज्ञानी जान करके, आत्मा को जान करके, विविक्त स्वरूप को भावना करने के बाद भी पहले के संस्कारों के कारण से बार बार वैसी प्रवृत्तियां बन जाती हैं। होते हैं, रात में सपने आते हैं। कल हमने आपको बताया था एक सपना है, ये सब होता है। कपड़े वाले, कपड़े की दुकान वाले कौन कौन है? हाँ, और अनाज की दुकान वाले भी, अनाज की दुकान वाले, तोलने वाले, आजकल तो तोलने की सिस्टम बदल गए, नहीं तो हाँ एक दो है ना, कैसे गिन, कैसे तोलते, कैसे गिनते हैं? पाँच पाँच पाँच। और पत्नी कहती क्या कर रहे हो, जागो, अरे तूने बढ़िया अच्छा सौदा। होता है कि नहीं होता है? जो संस्कार दिन भर के रहते हैं वो रात में उदय में आ जाते हैं। और ये तो कपड़े वालों को तो अक्सर होता है, अपना ही ओढ़ा हुआ चादर सपने में चल रहा है कि भाई सौदा हो गया है, और पचास रुपये मीटर वाला कपड़ा दो सौ रुपये मीटर में जा रहा है, बस दो मीटर चाहिए है, और एक दो, और जैसे ही फाड़ा वैसे ऊपर से एक झापट पड़ा, अपनी धोती फाड़ देते लोग। संस्कार सपने क्या करा जाए भाई। बोले चोर चोरी छोड़ देगा, लेकिन हेरा फेरी यहां से यहां तो रख ही देगा। अच्छे घर के सेठ जी थे, लेकिन क्या करें, छोरी को आदत थी चोरी की, और छोरी का संबंध कहीं भी बिठाने की कोशिश करते और लोगों को अंदाज लगता, आस पड़ोस वाले सब बता देते हैं। आप क्या समझते हो कि जो आपके यहाँ देखने वाले आए हैं, छोरे छोरी को देखने की परंपरा तो अभी भी होगी अशोक जी, हैं? देखने की परंपरा तो भले वो आपस में भी मिलते हों, लेकिन देखने की परंपरा तो अभी भी होगी। देखने वाले आए और अंदाज पड़ता, अच्छा वो देख के गए, आपको हाँ कह के नहीं जाएंगे, पहले आपके पड़ोसी से मिलते हुए जाएंगे, भले चुपचाप मिले चाहे परसों के दिन मिले, क्योंकि आपकी असली खबर कौन देने वाला है। इसलिए पड़ोसी से हमेशा दोस्ती बना के रखना।
गजब की बात है, लोग दुनिया से दोस्ती करते हैं लेकिन पड़ोसी से दूरियाँ रखते हैं, जबकि वक्त विवक्त वो ही काम आने वाला है और तुम्हारे शादी संबंधों को बिगाड़ने बनाने वाला भी लगभग वही है। हाँ, समाज में एक आध फूफा जी जरूर होते हैं, वो फूफा जी अपना सिर नीचे कर लिए। तो संस्कार बस। खैर बहुत बार संबंध नहीं बना, एक बार उन्होंने निश्चय कर लिया आज तो करना ही है कैसे भी, अब छोरी बड़ी हो गई है, सही समय पर सही परिवार में देने में भलाई है। देखने वाले आए, देखने वालों परिचय के थे, मित्र जैसे थे, उनको सब बता दिया कि देखो इसकी थोड़ी सी आदत है, बहुत कोशिश की लेकिन ये चोरी की आदत छूटती। सामने वालों ने भी कहा कि भाई तुम्हारी बच्ची हमारी बच्ची ठीक है, थोड़ा एडजस्ट करेंगे, और उसको लेकिन उससे संकल्प करवा दिया, बेटा देख हमारे घर चले तो चोरी छोड़ना पड़ेगी, कमी कुछ नहीं है, आदत है। आदमी लोगों को कई बार आदत होती है। दादा गुटखे खाने से कितने विटामिन शरीर में आते हैं, बीड़ी सिगरेट पीने से कितनी पावर आती है, कुछ नहीं होता है नुकसान के अलावा, लेकिन आदत पड़ी है। अब फर्श पर बैठे हैं, आदत है किसी को, फर्श का एक धागा कहीं से निकालना चालू करेंगे। कई लोग अच्छी बुनी हुई चटाई का भी दिवाला निकाल देते हैं और कितने बढ़िया सोफे रखाए हों, मालूम पड़ा कि खोद खोद करके उंगली डाल डाल करके और उसका पूरी सुरंग बना देते हैं। आदत है, क्या करें। खूब अच्छी थाली सजा के दो, खूब अच्छी चीज़ें बनाओ, लेकिन वो आपको उनको फेंकना है। खूब अच्छी होगी तो आधी खाएँगे आधी फेंकेंगे। अब इसका क्या इलाज है? बिटिया ने स्वीकार कर लिया कि जी पापा जी ठीक है, हो गई शादी वगैरह। सामने वाले बड़ा ध्यान रखते, पूरा प्यार से लेते और समझाते और कहीं चोरी ना कर ले। एक बार ससुराल में सब लोगों को निमंत्रण आया चौके चूल्हे के साथ विवाह में आने का। चले गए, छोरी को भी ले गए। अब सबको जाना है तो बहू को भी लेके चलो। अक्सर कर बचते थे, इसको नहीं ले जाना, या कहीं चोरी कर ली कुछ तो फजीती होएगी। वहाँ गई, सबने पूरी नज़र रखी कि देखो जूते चप्पल तो इधर उधर नहीं करती है कहीं।
सास ने, ननद ने, एक ना एक साथ में रहता। कहीं खाने की टेबल पर कोई सामान तो इधर उधर नहीं करती। और सब चीज जो देना था लेना था, रिश्ता निभाया, वापस आए, वापस आ रहे थे। ससुर जी ने पूछ लिया घर आकर के, बेटा आज तो बढ़िया रहा, तूने कुछ उठाई धरी तो नहीं की, कुछ चुराया तो नहीं? उसने कहा नहीं पिताजी। बहुत बढ़िया काम, बहुत बढ़िया, शाबाश, तूने हमारी इज्जत रख ली। बोले इज्जत तो रख ली, लेकिन मेरे को चैन ही नहीं पड़ रहा था, कुछ भी देखती तो इसको उठा लूँ, ये चुरा लूँ। फिर आखिरकार मैंने अपने मन को समझाया और जिस चम्मच से चाट रही थी ना, वो प्लास्टिक की चम्मच बस छुपा के रख ली। तो पिता ने कहा करेगा क्या अब इस चम्मच का, बस फेंक दूंगी, लेकिन जो आदत है वो। ऐसी संसार चलता है ज्ञानी। इस संस्कारों को धीरे धीरे तोड़ना पड़ता है। संयम के बल पर संस्कारों का विनाश होता है। अपने संस्कारों को संभालें, अपने संयम को संभालें। विवेक के बल पर, संकल्प के बल पर आप संस्कार को संभाल लेते हैं। रात्रि भोजन त्याग है, निभा रहे हैं। कई सारे श्रावक हैं, व्रत है, विदेश भी जाना हो तो भी निभा लेते हैं, अभिषेक करना है तो भी कर लेते हैं। और ये अच्छे संस्कार का अनुसरण करते हैं तो बुरे संस्कार छूटते जाते हैं। अष्टमी चौदस का एक आसन करते हैं। अशोक जी अष्टमी चौदस का एक आसन करते हैं। देखो दोनों अशोक, बड़े अशोक छोटे अशोक। तो अशोक पाटनी जी से मैंने एक दिन पूछा था कि बाहर जाते तो कैसे निपटा है, एरोप्लेन में खटो, वो क्या बोलते हैं उसको, उड़न खटोला, हेलीकॉप्टर, बाहर जाते हैं तो भी पोले निभ जाता है। बस कभी-कभी परीक्षा होती है कि शाम तक भी व्यवस्था नहीं बैठे, लेकिन शाम होते होते तो व्यवस्था बैठ ही जाते। आपके नियम, आपका व्रत, आपका एकासन, ये संकल्प है। पुराने संस्कारों को तोड़ने के लिए ये आपका पुरुषार्थ है। इस पुरुषार्थ को आप करते रहिए, निश्चित रूप से मंगल होगा। जय बोलिए चौबीस तीर्थंकर भगवान की।